जय जगन्नाथ फ्रेंड्स, आज मेरे किचन में बन रहा है एक white forest cake. ये जो customer है ये दो दिन पहले ही मुझे ऑर्डर दे दी थी। मतलब हुआ ऐसे था कि उनको थर्टी फर्स्ट को लगा कि आज एक तारीख है और उन्होंने केक के लिए ऑर्डर दे दिया था। उनके हस्बैंड का बर्थडे था। फिर कुछ देर बाद उन्होंने मुझे कॉल करके बोला कि भाभी ऐसा नहीं है, मतलब मुझे लगा आज एक तारीख है इसलिए मैंने ऑर्डर कर दिया था, आप आज के लिए मत बनाइएगा, कल के लिए बना दीजिएगा। उन्होंने मुझे डिटेल में इतना बताया था कि उनका जो केक होगा एकदम लेस क्रीम होगा और मीठा एकदम कम रहेगा। उनके बाद से मुझे लगा उनको स्पंज का टेस्ट ज़्यादा चाहिए, क्रीम का नहीं चाहिए, इसलिए स्क्रैच से मैंने इनका स्पंज बनाया था ताकि ज़्यादा टेस्टी बने। और फिर इसको थोड़ा सा दूध में मैंने वाइट चॉकलेट डाल के गनाश बना लिया था और लेयर में मैंने उसको दे दिया था और थोड़े से चोको चिप्स वाइट के डाल दिए थे मैंने। अब पूरा आउटर में मैं क्रीम को लगा के केक को एकदम फिनिशिंग कर दिया और फिर मैंने इसको फ्रीज में 10 मिनट के लिए सेट होने के लिए रख दिया। और उसी 10 मिनट में मैं कद्दूकस से वाइट कंपाउंड को इस तरह से मैंने ग्रेट कर लिया। अब फ्रीज से केक को लाई और फिर इसके ऊपर से इस तरह से मैं वाइट चॉकलेट को लगा दी। फिर मुझे कुछ बड़े पीसेस चाहिए तो बड़े पीसेस इस तरह से मैं करके इसके ऊपर बाद में इस तरह से मैं लगा दी थी ताकि बड़े छोटे का थोड़ा कॉम्बिनेशन से अच्छा लगे। फिर ये जो चॉकलेट मोल्ड से मैंने अल्फ़ाबेट निकाले थे उसके साइड में थोड़ा एक्स्ट्रा लग लग गया था, उसको मैंने कट कर दिया और जो गार्निशिंग मैंने लगाने वाली थी उसके पीछे टूथपिक इस तरह से प्लेस कर दिया मेल्टेड चॉकलेट से और इसको फ्रिज में सेट होने के लिए रख दिया। और सबसे लास्ट में ये सबको मैं केक के ऊपर प्लेस करूँगी। गार्निशिंग को आप डायरेक्टली केक के ऊपर लगा सकते हो, लेकिन गर्मी का दिन है, कभी-कभी अगर थोड़ा बहुत पतला रहता है ना तो ये गार्निशिंग एकदम से टूट जाता है, इसलिए मैं इस तरह से टूथपिक से इसको लगाती हूँ। इसके बाद मैंने एक राउंड शेप का चॉकलेट बनाया था, फिर इसके ऊपर जो अल्फ़ाबेट मैंने बनाए थे उसको मेल्टेड चॉकलेट से चिपका दिया था और उसके ऊपर गोल्डन डस्ट से एवापोरेक्स मिक्स करके इस तरह से पेंट कर दिया और सारे चॉकलेट गार्निशिंग को इस तरह से लगा दिया। फिर मुझे चार बजे मैसेज आया कि आप इसके ऊपर लव you dot लिख दीजिए। तब तक मैं सारा काम कर चुकी थी। अब इतना लेट से कैसे क्या करूं, इसलिए मेरे पास थोड़े से टॉपर थे जिसमें एक हैप्पी बर्थडे का था, एक बेस्ट डार्ट का था और एक हस्बैंड वाला भी था। तीनों को मैंने कट किया और इस तरह से स्टिक के साथ इसको प्लेस करके इसके ऊपर लगा दिया। फिर मुझे लगा कि कुछ जच नहीं रहा है और customer ने भी बोला था आप चाहे साइड में आप वाइट चॉकलेट दे दो, लेकिन मुझे चॉकलेट्स बीच में चाहिए। तो फिर मैंने दो चार चॉकलेट इस तरह से प्लेस कर दिए थे। हालांकि बिना चॉकलेट के ये ज़्यादा अच्छा लग रहा था गार्निशिंग के साथ, लेकिन customer की डिमांड थी इसलिए मुझे लगाना पड़ा।
और सबसे लास्ट में मैंने एक छोटा सा बटरफ्लाई को नेम के सामने प्लेस कर दिया। वाइट कंपाउंड जो है वन नाइन्टी रुपीज़ का आता है, dark chocolate से ये महंगा होता है, इसलिए इस केक को चार सौ रुपये कम से कम लेना चाहिए, लेकिन मैंने थ्री फिफ्टी लिया था। आपको क्या लगता है आपके हिसाब से केक का रेट क्या होना चाहिए? ये आधा किलो का केक था और शायद मैंने 600 ग्राम्स उनको दिया था। अगर आप भी सूरत में गौरव पथ रोड के आसपास रहते हो और मेरे किचन से केक के साथ साथ फूड ऑर्डर करना चाहते हो तो स्क्रीन के ऊपर नंबर है, कॉल करके डिटेल्स पता कर ले। इसके साथ साथ उड़ीसा के भुवनेश्वर में 15 जुलाई से अगस्त 15 तक मेरा क्लासेस चालू हो रहा है, जिनको ज्वाइन करना है आप कॉल करके डिटेल्स पता कर लें। यहाँ पे हॉस्टल फैसिलिटी भी अवेलेबल है। अगर आप ये वीडियो देख रहे हो लेकिन आपको केक क्लासेस या फूड क्लासेस लेना नहीं है, लेकिन आपके जानकारी में कोई है जिनको ये क्लासेस की ज़रूरत है, प्लीज़ आप उनको ये वीडियो ज़रूर सेंड करें। मिलते हैं और एक वीडियो में। जय जगन्नाथ।